तो दोस्तों एक नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों Redmi 10 Prime device के लिए इंडिया में MIUI 13 और Android 12 Update release होने के बाद में इस वीडियो में आप लोगों को MIUI 13 और Android 12 के 20 प्लस न्यू फीचर्स आपको बताने वाला हूं। अगर आप लोग Redmi 10 Prime device को यूज करते हैं तो इस वीडियो को बिना रुके हुए, बिना स्किप किए हुए पूरा वीडियो को देखते रहिएगा ताकि आप लोगों को सारे फीचर्स के बारे में पता चल जाए। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों आपकी डिवाइस में जो सबसे पहला नया फीचर देखने को मिलता है, जैसा कि देख सकते हैं कि आप लोगों को Android 12 का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि आपकी डिवाइस में काफ़ी बड़ा अपडेट के बाद में देखने को मिलता है, जो कि आपकी डिवाइस में काफ़ी अच्छी बात देखने को मिल जाती है कि आप लोगों को लेटेस्ट Android 12 का अपडेट देखने को मिल गया है। अगले फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं कि आप लोगों को नए साइड बार का फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर आपकी डिवाइस में नए साइड बार का फीचर देखने को नहीं मिला है तो आप लोगों को वेट करना है। हो सकता है कि नए अपडेट में आपकी डिवाइस में यह नया फीचर ऐड कर दिया जाए। अगर नए साइड बार के फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं स्पेशल फीचर्स में आप लोगों को यह साइड बार का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को इसे इनेबल कर देना है, ऑलवेज शो को ऑन कर देना है। उसके बाद में होम स्क्रीन पर आप लोग किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात देखने को मिलती है, काफ़ी अमेजिंग फीचर देखने को मिलता है। अगले फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं कि आप लोगों को आपके फाइल मैनेजर में नए फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। आपकी डिवाइस का जो फाइल मैनेजर ऐप है उसे अपडेट कर दिया गया और आप लोगों को नए फीचर्स के साथ में लेटेस्ट फाइल मैनेजर आपके Redmi 10 Prime में देखने को मिलता है MIUI 13 और Android 12 Update के बाद में, जैसे कि देख सकते हैं। अगले फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं कि आप लोगों को नया UI देखने को मिलता है। जब भी आप लोग अपने स्क्रीन पर पंच इन करेंगे तो आप लोगों को कुछ इस तरह से लेआउट देखने को मिलेगा, जो कि लेटेस्ट MIUI 13 का लेआउट देखने को मिलता है, जैसे कि देख सकते हैं। अगले फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं कि आप लोगों को MIUI 13 का नया कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है, जहां पर आप लोगों को ब्राइटनेस लेवल और वॉल्यूम बार देखने को मिलता है, जैसे कि देख सकते हैं। मोबाइल डाटा और वाईफाई को एक साथ रख दिया गया, जैसे कि देख सकते हैं। और यहां पर आप लोगों को काफ़ी ढेर सारे नए ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। नए कस्टमाइजेशन के साथ में आप लोगों को MIUI 13 वाला नया कंट्रोल सेंटर आपके Redmi 10 Prime में देखने को मिलता है। अगले फीचर के बारे में बात करें, जैसे कि देख सकते हैं कि आप लोगों को आपके डिवाइस में नए विजिट्स के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस अगर आप लोग Redmi 10 Prime device को यूज करते हैं तो आप लोगों को विजिट्स के ऑप्शन में जाना है, वहां पर आप लोगों को इस तरह के काफ़ी ढेर सारे नए फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, नए विजिट्स देखने को मिल जाएंगे, जिन्हें आप लोग अपने डिवाइस में यूज कर सकते हैं। आप लोगों को आपके डिवाइस को यूज करने में और भी ज़्यादा मजा आने वाला है। सो गाइस अगर आप लोग Redmi 10 Prime device को यूज करते हैं तो मैं आपको बता दूं, जो फीचर्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, हो सकता है एक दो फीचर्स आपके डिवाइस में मिसिंग भी हो सकता है, क्योंकि Redmi 10 Prime device मेरे पास नहीं है। तो अगर आप लोग Redmi 10 Prime device को यूज करते हैं तो कमेंट करके बताइए कि कौन सा फीचर आपके डिवाइस में देखने को नहीं मिला है और क्या आपको MIUI 13 और Android 12 Update मिला या नहीं मिला। यही था इस वीडियो में। अगर आप लोग Redmi 10 Prime device को यूज करते हैं और जैसे ही सभी पब्लिक यूजर्स के लिए MIUI 13 Update India में रिलीज किया जाता है उसका इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए हमारे Telegram channel Technical Shivam Ji को ज्वाइन करना मत भूलिए। उसका जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया, अगर वो लिंक ओपन नहीं हो रहा तो आप लोगों को सिंपली टेलीग्राम पर Technical Shivam Ji सर्च करके ज्वाइन कर लेना है। सो गाइस यही था इस वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।